देखे लिखा है पुराणों में कथा है प्रदिन साथ रथों का निर्माण करके महत्मा श्री प्रेवरत जी ने सुर्य के साथ प्रदक्षिना लगा कर साथ दीप और नदी परमदों का विभाग किया अब इन दीपों की रचना को दिव्य बनाते हुए अपने साथों पुत्रों को वहां राज दे कर स्थापित किया और अंततों गतवा सबको तिनकेक समान त्याक कर परमात्मा के परंधाम चले लपटाना नहीं संसार में लपटाना नहीं निरमाण भी करना है तो उसमें चिपकना नहीं है लपटाना नहीं है ए संसार तो लपटनवा खर है चित हमारा इसमें लपटाई नहीं जैसे सनान करके नदी से निकलाते हैं पकड़े नहीं रहते हैं उसी प्रकार निर्माण कुछ भी हो केवल वहां विराजमान परमात्मा के भाव का दिविदर्शन करके सरूप का दिविदर्शन करके नाम महराज को प्राप्त करके यात्रा बना लेनी है संसार में चिपकना नहीं है जहां चिपकाहट आवे बाहर निकली है अवे छूटेगा नहीं साब एकदम चित्म मिठाईएगा अवे उत्तान पात जी और प्रिवत ऐसे क्यों भे अपने प्रातस्मंडी पुज्य पिता जी और मा जी के दमपति जीवन की धर्म शिल्ता के कारण हम ये विचार नहीं करें कि हमारे बच्चे क्या करेंगे हम ये विचार करें कि हमको क्या करना है बच्चों का टेंसन न ला दिये जैसा हम करेंगे वैसा हमारे बच्चे करेंगे हमको उनके लिए नहीं मरना खपना तपना है अपने लिए खपना है इसलिए बाबा ने मां से कहा सोकुल धन्यम मां सुनु जगत पोध्य सुपनी श्री रगुवीद परार्मन जेहिनर भूपय जेहिन दीली शीलवान सादु स्वभाविक हम रहेंगे हमारे भी रहेंगे बच्चे सुनते हैं वो नहीं कहते हैं बच्चे देखते हैं वो करते दिखाया जाए कैसे कहके नहीं रहके चिंते नहीं करना है हम जब नहीं रह पाएंगे तो हम कह भी नहीं पाएंगे हम अपने सभी बच्चों से आकर करते हैं देखो हमको जो भगवान की दक्षिना मिलती है क्योंकि आप जानते हो तुमारे गुरुजी महराजी दक्षिना कस के लेते हैं लाला साक्षी है उसके अलावा कुछ लेते नहीं है और दक्षिना का दशांस धर्म यात्रा के लिए समर्पित करते हैं अपनी आमदनी का एक से लेकर दस्पतिशत द्रव्य समय परिवार के जीव ये भगवान में समर्पित करके चलोगे जीवन में कभी कष्ट नहीं आएगा धर्मे उपरजित वित्तम दर्षमान से न धीमता धर्म से उपरजित अर्थ का दश्मान से भगवान के लिए समर्पित करके जो जीता है जगत में कर्थभ्य विनियोगस्च इश्प्रत्यर्थ हेतमें उस पर भगवान की सहज करपा होती है परसुतार किश्वर बाबु कह रहे थे गुरु जी लोग एक कहते हैं कि चाहे जैसे कमाओ दस परसेंट निकाल दो अपने को ठगोगे चाहे जैसे कमाओ तो चोरी करो अब 50 परसेंट निकालो क्या है यथालाव संतोष धर्म शीलता पूरवक सनमार्ग पर चलकर जो अपने को प्राप्त हो उसका एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दश परदिशत इश प्रत्यर तहेतवे अखंड पराइन करेंगे मामरतुजे कराएंगे दान पुन्न करेंगे मकर संक्राद में खिचडी बाटेंगे दिबावली में जो बच्चे अक्षम हैं उनको जाकर दिवाली का गिफ्ट बाटेंगे सब दशान से करो अपने वाले से न करो जो भगवान के नाम निकाले उससे करो ये बढ़ाएगा यही चित्मे वैराग्य बढ़ाएगा कहो नहीं इसको रहो इसी तरह सुनते रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बिल आइकन को दबा दीजिए और पुने अर्जन के लिए अपनों में सेयर करिए